दुनिया को अपनी शिक्षा और अपने विचारों से नया रास्ता दिखाने वाले भगवान गौतम बुद्ध भारत के महान दार्शनिक, एक महान वैज्ञानिक, धर्मगुरु एवं एक महान समाज सुधारक और बौद्ध धर्म के संस्थापक। ये एक ऐसे राजघराने से बिलोंग करते थे कि इनके पिता ने इनके ऐशो आराम के लिए तीनों ऋतुओं, जाड़ा, गर्मी, वर्षा के हिसाब से तीन प्रकार के अलग अलग महल बनवा दिए थे, जिनमें नाच गाने से लेकर सभी प्रकार के अलग अलग ऐशो आराम की व्यवस्था कर दी गई थी। लेकिन ये नाच गाना ऐशो आराम सिद्धार्थ को अपनी तरफ लुभा नहीं सका, इनके दृढ़ संकल्प को तोड़ नहीं सका और रात के समय अपनी पत्नी यशोधरा और पुत्र राहुल को सोता छोड़कर दुनिया को जन्म मरण और दुखों से मुक्ति दिलाने के मार्ग की तलाश में और सत्य दिव्य ज्ञान की खोज की तलाश में अपना राजपाट ऐशो आराम छोड़कर सब कुछ त्याग कर ये एक वन में चले गए। ऐसी दृढ़ शक्ति, ऐसी इच्छा शक्ति, ऐसा दृढ़ संकल्प जो अपने राजमहल को त्याग कर एक सन्यासी का जीवन जिए, भगवान बुद्ध के अलावा शायद दुनिया में कोई हो। लेकिन आज के समय में दो चार पैसे ज़्यादा कमाने वाला आदमी भी घमंड में आकर अपने आप को राजा समझ बैठता है। राजा होते हुए भी भगवान बुद्ध ने एक सन्यासी का जीवन जीना स्वीकार किया और भीख मांगकर पेट भरना स्वीकार किया, लेकिन धन दौलत के कभी अधीन नहीं हुए, कभी भी धन दौलत के गुलाम नहीं हुए। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच ईसा पूर्व कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। इनकी माता का नाम महामाया देवी और पिता का नाम शुद्धोदन था। इनके जन्म के सात दिन के पश्चात ही इनकी माता का देहांत हो गया। इनका लालन पालन इनकी मौसी तथा राजा की दूसरी पत्नी गौतमी ने किया। इनका जन्म गौतम गोत्र में हुआ था, जिसके कारण ये गौतम बुद्ध कहलाए। बचपन से ही गौतम बुद्ध बड़े ही नेक और दयालु और करुण स्वभाव के थे। ये इतने करुण और सरल स्वभाव के थे कि बचपन में खेल खेलते समय खुद हार जाते थे और दूसरों को जिता देते थे ताकि उन्हें हार का दुख महसूस ना हो। सिद्धार्थ को बचपन से ही घुड़सवारी, तीरंदाजी और बहुत सारी युद्ध शिक्षाओं की शिक्षा प्राप्त थी। भगवान गौतम बुद्ध को वेद, उपनिषद और बहुत सारे बड़े बड़े ग्रंथों का बहुत अच्छा ज्ञान था। इनका विवाह 16 साल की उम्र में ही कर दिया गया, लेकिन इनका मन संन्यास में होने के कारण इन्होंने अपना राजपाट और सांसारिक जीवन त्याग दिया और वन में जाकर सत्य और ज्ञान की खोज में निकल पड़े। वन में जाकर सिद्धार्थ ने घोर तपस्या करनी शुरू कर दी। पहले तो इन्होंने तिल और चावल खाकर अपनी तपस्या शुरू की, लेकिन बाद में इन्होंने अन्न को ही त्याग दिया। इस कठोर तप के कारण इनका शरीर सूख गया, लेकिन इन्होंने अपना तप नहीं छोड़ा। सिर्फ चौंतीस वर्ष की उम्र में वैशाखी पूर्णिमा के दिन बोध गया में निरंजन नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को सत्य का ज्ञान हुआ और तभी से सिद्धार्थ बुद्ध कहलाए। भगवान गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु आलार कलाम थे, जिनसे उन्होंने संन्यास काल में शिक्षा ग्रहण की थी। ज्ञान प्राप्ति के बाद भगवान गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया और यहाँ से इन्होंने अपने अनुयायियों के साथ अपने ज्ञान का प्रचार प्रसार शुरू किया।
चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में काशीनारा नामक स्थान पर 80 वर्ष की उम्र में भगवान गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई। लेकिन उनकी शिक्षा और उनके अनमोल विचारों से आज दुनिया परिचित है। बौद्ध धर्म केवल भारत में ही नहीं, थाईलैंड, म्यांमार, दक्षिण कोरिया जैसे बड़े बड़े देशों में भी फैला हुआ है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर दें। अगर video में कोई त्रुटि हो या कोई जानकारी बाकी रह गई हो तो मुझे कमेंट करके बता दें। और दोस्तों, मैं ऐसी ही अच्छी अच्छी और ज्ञान वाली video बनाता रहता हूँ, तो इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे कि मेरी आने वाली video की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। तो धन्यवाद दोस्तों।